हे हाय गाइस, जैसा कि आपने आज के इस वीडियो के थंबनेल में पढ़ा होगा, आपको पता है कि आज हम लोग इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो है वेबसाइट बनाने में आपको क्या कुछ खर्च लगता है एक प्रोफेशनल वेबसाइट बना करके क्रिएट करके उसे इंटरनेट पे पब्लिश करने में। और आज हम लोग बात करेंगे कि अगर आप फ्री वाली वेबसाइट पे बनाते हैं तो उसमें और प्रोफेशनल वेबसाइट जो कि पेड वेबसाइट होते हैं तो उसमें क्या डिफरेंस होते हैं। तो चलिए आज की इस कमाल के वीडियो को यहीं से स्टार्ट करते हैं और चलते हैं और जानते हैं कि क्या कुछ डिफरेंस होता है और क्या बेनिफिट मिलती है प्रोफेशनल वेबसाइट जो कि आप लोग एक परचेस करके बनाते हैं जिसमें आपको कुछ कॉस्टिंग्स लगती है, और एक free website जो कि देखने में हूबहू वैसे ही लगती है बट उसमें आपको एक रुपये भी खर्च नहीं करने होते हैं। तो let's begin. तो यहाँ पे गाइस हम लोग बात करने वाले हैं सबसे पहले परचेस वेबसाइट की। आपको एक वेबसाइट बनाने में क्या कुछ कॉस्टिंग लग जाती है स्टार्टिंग से लेकर के पब्लिश करने के अंत तक में। तो यहाँ पे जो सबसे पहला पॉइंट आता है वो पॉइंट आता है डोमेन परचेस करना। डोमेन क्या होता है ये अगर आपको अच्छे से जानना है तो इसके लिए हम अपने एक नए वीडियो में आपको उसकी कंप्लीट डिस्कशन दे देंगे। फिलहाल मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर बता देता हूँ। आप जितने भी वेबसाइट ओपन करते हैं तो उसका जो एड्रेस होता है, जैसे कि आप लिखते हो www.google.com, तो यहाँ पे जो गूगल और .com है ये उसका एड्रेस है, उसे हम लोग डोमेन कहते हैं। ठीक है, तो डोमेन आपको एक परचेस करना होता है जो कि आपकी वेबसाइट का नाम होता है, वो आप कहीं से भी परचेस कर सकते हो, अदरवाइज आप यहाँ पे गूगल से भी परचेस कर सकते हो, गोडैडी है, बहुत सारे वेबसाइट है जो आपको डोमेन नेम परचेस कराती है। और ये जो डोमेन नेम का परचेस का खर्च आता है वो कॉस्टिंग तकरीबन आपको 99 रुपये से लेकर के 300 रुपये तक में आपको डोमेन मिल जाती है। ये आपको डिपेंड करता है आप किस तरह के नाम को चॉइस करते हैं। वैसे अगर मैं बात करूं .com वाले डोमेन की तो अगर वो थोड़ा सा यूनिक नहीं हुआ तो वो आपको एटलीस्ट 200 से 300 के प्राइस में मिल जाएगा। बट अगर आप कोई यूनिक डोमेन लेना चाहते हैं, यूनिक मीन्स हो गया जितने आप शॉर्ट डोमेन लेंगे उसका चार्ज आपको उतना ज़्यादा पे करना होगा, और जितना लॉन्ग टर्म में आप जाओगे तो उसका चार्ज आपको कम पे करना होगा। तो इस तरह से होते हैं डोमेन के खर्चे। तो ये डोमेन आपको मिलती है एक साल के लिए, अदरवाइज आप इसे जितना भी चाहे उतना एक्सपेंड कर सकते हो। ऐसे अगर मैं बात करूं एक साल की कॉस्टिंग की, तो एक साल की अगर आपको कॉस्टिंग में देखा जाए तो डोमेन में आपको मैं मानता हूं 200 से 300 रुपये का आपको कॉस्ट पड़ सकता है। अब नेक्स्ट बात है कि आपने डोमेन तो परचेस कर लिया, बट डोमेन परचेस करने के बाद आपको क्या करना है कि एक जगह भी इंटरनेट में परचेस करनी होती है जिसमें आप अपने वेबसाइट को रन करा पाओ जो कि स्मूथली वर्क करता जाए, तो उसे हम लोग होस्टिंग कहते हैं। होस्टिंग क्या है कि एक तरह का एक आपका पैकेज है एक ड्राइव का, लाइक जैसे आप गूगल ड्राइव इस्तेमाल करते हो अपने ऑनलाइन स्टोरेज को स्टोर करने के लिए, वैसे ही वेबसाइट में होस्टिंग होती है जहां पे आप अपनी वेबसाइट के डेटास को वहां स्टोर करके रख पाओ। तो वो होस्टिंग आपको परचेस करनी होती है जो कि इंटरनेट पे एक जगह है जो आपको परचेस करना होगा, और इसकी कॉस्टिंग थोड़ी सी हाई होती है। अगर आप अच्छे ब्रांड्स के साथ जाओगे तो वहाँ पे आपको एक साल का कॉस्टिंग तकरीबन 5000 से 6000 के आसपास खर्च लग सकता है। तो यहाँ पे जो टोटल कॉस्टिंग हो गया यहाँ पे 6000 और 300, तो यहाँ पे 6300 रुपये का आपका इन्वेस्टमेंट है। उसके बाद आपको एक साल तक के लिए आपको होस्टिंग और वेबसाइट की डोमेन दोनों आपको मिल चुकी है। अब आपको काम क्या करना है, आपको अपना वेबसाइट को डेवलप करना है। डेवलप करने के लिए देखिए दो तरह के प्रोसेस होते हैं, एक होता है विथ कोडिंग, एक होता है विदाउट कोडिंग। अगर आप कोडिंग वगैरह के भी एक्सपर्ट हैं तो आप ये खुद से एक्सपर्ट डिज़ाइन कर सकते हैं, लाइक PHP, ASP.NET वगैरह से आप आसानी से डिज़ाइन कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप चाहते हो कि नहीं मुझे ये चीज़ नहीं आती है, मैं प्रोफेशनल वेबसाइट ही बनाना चाहता हूँ बट कोडिंग्स के झमेले में नहीं फंसना चाहता, तो फिर उसका एक नया प्रोसेस है वर्डप्रेस। वर्डप्रेस में अगर आप चाहो तो अपने मनपसंद डिज़ाइंस के वेबसाइट तैयार कर सकते हो किसी भी तरह के थीम्स को अप्लाई करके, और वो देखने में बिल्कुल हूबहू वैसे ही लगते हैं जिसमें आपको एक भी कोडिंग करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये हो गए दो अलग अलग टॉपिक जो कि वेबसाइट पे कवर होते हैं। अब बात करते हैं कि फ्री वाले वेबसाइट कैसे होते हैं और जो हम लोगों ने इतने रुपए खर्च करके वेबसाइट बनाए तो उसका क्या फ़ायदा है। तो यहाँ पे फ़ायदा कुछ ऐसा ही है, लाइक मैं अगर आपको बात करूँ, आप जैसे कि ये वीडियो देख रहे हो यूट्यूब पे, तो यूट्यूब क्या है ना कि एक प्लेटफॉर्म है इंटरनेट का जहाँ पे बहुत सारे व्यूअर्स आते हैं और अपने मनपसंद वीडियोस को सर्च करते हैं और देखते हैं। तो यहाँ पे हम जैसे क्रिएटर क्या करते हैं ना कि वीडियोस बनाते हैं और यूट्यूब पे पब्लिश करते हैं। तो यूट्यूब क्या करता है, हमसे कुछ उसका परसेंटेज लेता है। अगर मुझे इस वीडियो से कुछ इनकम हो रही है तो वहाँ पर मेरा कुछ परसेंटेज यूट्यूब अपने पास रखेगा, क्योंकि यूट्यूब ने एक प्लेटफॉर्म मुझे तैयार करके दिया है अपने वीडियोस को अपलोड करने के लिए, तो ये जायज़ है, उनके पास वो पैसे जाने चाहिए कुछ परसेंटेज। तो उसी तरह से अगर मैं बात करता हूँ फ्री वाले वेबसाइट पे, तो फ्री वाले वेबसाइट पे भी कुछ ऐसा ही होता है। लाइक अगर मैं बात करूँ गूगल के ब्लॉगर की, तो ब्लॉगर में आप जाकर के आसानी से अपनी वेबसाइट को बस 2 से 5 मिनट के अंदर में डिज़ाइन कर सकते हो विदाउट कोडिंग। सारे कुछ आपको अच्छी खासी मिल जाएंगे और सारा कुछ प्रोफेशनल वेबसाइट के जैसा लुक आपको उसमें भी मिल जाएगा। बट वहाँ पर आपको एक रुपये भी खर्च नहीं करने हैं। वहाँ पर जो आपका डोमेन होगा वो ब्लॉग स्पॉट का होगा। लाइक जैसे मैं अभी एग्जांपल के तौर पे बात करूं तो www.google.blogspot.com। तो यहाँ पे जो एक ब्लॉग स्पॉट बीच में आता है, ये आपको डोमेन, होस्टिंग सारा कुछ तैयार करके देता है और होस्टिंग की भी आपको जरूरत नहीं पड़ती है क्योंकि गूगल अपना एक ड्राइव क्रिएट करके देता है जो ब्लॉगर पे वेस्ट है। वहां पे आप आसानी से वेबसाइट को रन कर सकते हैं। बट यहाँ पे दो चीज़ आपको समझना होगा कि आप इस पे अगर रन कराते हो अपनी वेबसाइट को तो इसका जितना भी आपको इनकम का सोर्स होगा, मीन्स कि आपकी वेबसाइट में जो ट्रैफिक आएगी वहाँ से कुछ अगर आपका इनकम जनरेट होता है तो वो उसका कुछ परसेंटेज क्या होगा कि वो गूगल अपने पास रखेगा, क्योंकि उन्होंने आपको एक प्लेटफॉर्म तैयार करके दिया है जहाँ पे आप बिना किसी इन्वेस्टमेंट के आसानी से अपनी वेबसाइट को पब्लिश करके कुछ पैसे अर्न कर रहे हो। और बात करें अगर आपको सर्च रैंक में, तो जहाँ तक बात है कि अगर आप परचेज डोमेन लेते हो और परचेज वाले मान के चलिए अगर होस्टिंग आप ले रखे हो, लाइक 6000 7000 के रेंज का होस्टिंग आपने ले रखा है, तो वहाँ पे क्या होता है ना कि आपके वेबसाइट का जो रैंक होता है, मीन्स की सर्च रैंक में वो ज़्यादा फास्ट से ग्रो होता है अगर आपने परचेज वाला ले रखा है तो। अदरवाइज अगर आपको कोई प्रोफेशनल वर्क नहीं है, अगर आपको कहीं पे ट्रैफिक नहीं लाना है अपनी वेबसाइट पे, आप सिर्फ अपने पर्सनल वर्क पे सारी जगह शेयर करना चाहते हैं अपने वेबसाइट की डिटेल्स को, तो फिर आप इजीली जा सकते हो फ्री वाले वेबसाइट के साथ में और ब्लॉगर पे अच्छी खासी वेबसाइट्स बना सकते हो। और अगर आप चाहते हो कि मैं फ्री वाले वेबसाइट्स के विषय में बताऊं आपको कि फ्री वाले वेबसाइट कैसे बन के तैयार होते हैं, तो यहाँ आपको आई बटन मिल रहा होगा, वहाँ पे आपसे एक पोल क्रिएट किया गया है, तो वहाँ पे आप यस करके अपने जवाब को जरूर सबमिट कीजिएगा ताकि मुझे पता चल पाए कि आप जानना चाहते हो कि free website मैं कैसे बना सकता हूँ, वो भी जो कि बिल्कुल प्रोफेशनल लुक देती है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे कुछ ऐसे ही नए वीडियोस के साथ में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करके जरूर शेयर कीजिएगा और कोई सवाल है आपके मन में इस वेबसाइट से रिलेटेड कोई भी टॉपिक पे, तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट में लिख सकते हैं, हम कोशिश करेंगे आपके सवालों के जवाब देने के। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे कुछ नए वीडियोस के साथ में। तब तक good bye and take care.